हाय फ्रेंड्स, आज के दिन हम आपके लिए लेकर आए हैं और एक ज्योमेट्री बॉक्स। और ये ज्योमेट्री बॉक्स को बनाने वाली कंपनी का नेम है cello. और फ्रेंड्स, ये जियो बॉक्स का नेम जानना है? ये जियो बॉक्स का नेम ही है जियो। तो चलिए देखें इसे। देखिए cello का Geo mathematical instrument box. Friends, क्या आप जानते हैं कि बॉक्स के ऊपर यहाँ पर बिग क्यों लिखा है? चलिए आपको बताते हैं ये बिग का राज। कुछ समय पहले ये बिग कंपनी ने cello को टेक ओवर किया था। और क्या आपको पता है कि ये जो बिग कंपनी है वो दुनिया की नंबर वन स्टेशनरी ब्रांड है। देखिए इसकी एमआरपी है एटी रुपीज़ और ये रही इसमें आने वाली instruments की लिस्ट। अरे हाँ, आप हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पढ़ते हैं कि नहीं? हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोडक्ट्स के बारे में हर छोटी छोटी डिटेल्स नॉलेज होती है जो हम आपको वीडियो में नहीं बता सकते हैं। तो हमारे हर वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पढ़ना बिल्कुल मत भूलना। और फ्रेंड्स, बिग कंपनी ने cello को टेक ओवर किया है तो क्या हुआ, प्रोडक्ट तो मेड इन इंडिया ही है। और देखिए यहाँ भी लिखा है ऐसे बिग cello इंडिया। तो हम आपके लिए हर रोज़ ऐसी स्टेशनरी के प्रोडक्ट्स के वीडियोस और शॉर्ट्स आपके लिए लाते रहते हैं। तो ऐसे ही और वीडियोस और शॉर्ट्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी कर दीजिए। और हाँ, हर रोज़ नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन चाहिए ना, तो बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके ऑल पर सेट करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए हम आपके लिए क्या करते हैं, बिल्कुल सही, we unbox, we use and we reviews. तो चलिए unboxing से स्टार्ट करें। देखिए ये जो प्रोडक्ट है वो इस तरह के पैकिंग में आती है। और देखिए प्रोडक्ट का कलर कॉम्बिनेशन, बाहर भी रेड और अंदर भी रेड। तो चलिए इसमें आने वाले सारे instruments को बाहर निकालकर अच्छी तरह से देखें। देखिए हमने ये सारे instruments ज्योमेट्री बॉक्स से बाहर निकालकर टेबल पर सेट कर लिए हैं। चलिए सबसे पहले देखते हैं हमारे प्लास्टिक instruments को। और प्लास्टिक instruments में भी देखिए कि इस पर जो नंबर्स प्रिंट किए हुए हैं वो कितने डार्क है, ताकि आप एकदम एक्यूरेट मेजरमेंट ले सके ये प्लास्टिक instruments को यूज़ करके।
और ये जो प्लास्टिक instruments है वो सच में काफ़ी मजबूत क्वालिटी के है। देखिए हमारा ये प्लास्टिक कहीं से भी मुड़ नहीं रहा है। ये रही हमारी पंद्रह सेंटीमीटर स्केल। और ये स्केल की खास बात कि ये देखिए इसकी जो ये एज है चारों ओर की, उसे राउंड शेप में बनाया हुआ है ताकि इसकी एज किसी को चुभ ना जाए। उसके बाद ये रहे हमारे Set Sqaure के सेट्स। बारी है इसके साथ आने वाले शार्पनर इरेजर्स को देखने की, और वो है ये। और देखिए साथ में इसके साथ आने वाली छोटू सी क्यूट सी वुडन पेंसिल्स। और ये रहे हमारा Divider, और ये रहा हमारा Compass. और देखिए आपने ये दोनों की एक बात नोटिस की कि ये जो Compass और Divider है वो इस तरह की प्लास्टिक की सेफ्टी कैप के साथ आते हैं, ताकि इसकी ये जो नुकीली सुई होती है ना वो किसी को चुभे नहीं। तो आप भी इसे यूज़ करने के बाद ये सेफ्टी कैप लगाना बिल्कुल मत भूलना। और देखिए ये instruments जिस मोल्ड में आते हैं उसकी क्वालिटी भी सच में काफ़ी अच्छी है। और देखिए इसकी ये मेटल की शाइनिंग दिख रही है ना एकदम अच्छे से। चलिए instruments वापस से अरेंज कर दे। देखिए कितनी आसानी से अरेंज हो गया। तो चलिए हमारे we unboxing का काम तो हो गया और अब बारी है we use की। तो हम आपके लिए जब भी ऐसे ज्योमेट्री बॉक्स unboxing के वीडियोस लाते हैं तब उसमें आने वाला Compass यूज़ करके ज़रूर दिखाते हैं। तो चलिए आज भी इसमें आने वाला ये Compass को यूज़ करके देखें। और चलिए इसी के साथ आने वाली ये वुडन पेंसिल्स इसमें फिट करके देखें। और देखिए हमारा ये जो instruments है वो यूज़ होने के लिए रेडी है। तो चलिए इससे कुछ ड्रॉ करके देखें।
देखिए सर्कल कितनी आसानी से ड्रॉ हो गया। और आप ये Compass को अच्छे से ग्रिप कर सके उसके लिए देखिए इसके ऊपर की साइड मतलब कि टॉप में राउंड ग्रूव भी बनाए हुए हैं। सच में ये Compass आपको यूज़ करने में काफ़ी इजी रहेगा और परफॉर्मेंस देखिए एकदम बढ़िया और ब्यूटीफुल। और Compass को यूज़ करने के बाद हमने आपको क्या बताया? बिल्कुल सही, सेफ्टी कैप लगाना बिल्कुल मत भूलना। तो हमारे we unbox and we use का काम हो गया। अब बारी है we reviews की। तो 80 रुपीज़ में ये ज्योमेट्री बॉक्स और इसके साथ आने वाले हमारे ब्यूटीफुल instruments सच में काफ़ी बेस्ट क्वालिटी के हैं। और हमने आपको इसका परफॉर्मेंस तो दिखाया ही है इसे यूज़ करके। बस इसमें सिर्फ एक ही छोटी सी कमी थी और वो थी हमारी छोटी सी क्यूट सी Compass में यूज़ होने वाली मैकेनिकल पेंसिल्स। बट कोई बात नहीं, आप ये इसके साथ जो Compass आता है उसमें हमारी जो नॉर्मल मैकेनिकल पेंसिल्स आती है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।